नमस्कार, मैं आपका ज्योतिषी मोहन जी Nakshatravani चैनल से माँ तारा को प्रणाम करते हुए, अपने गुरु को प्रणाम करते हुए आप सबों का बहुत बहुत नमन। आज का विषय है हमारी महिलाओं के लिए अत्यधिक। हमारे घर की माताएं बहनें किचन में खाना बनाती हैं, तो क्या ऐसे उपाय करें खाना बनाने के संदर्भ में ही कि दिन आपका काफ़ी शानदार गुजरे। छोटे-छोटे घरेलू उपाय क्या हैं जो एस्ट्रोलॉजिकल उपाय भी हैं, जिससे आपका दिन काफ़ी अच्छा हो जाएगा, स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छे हो जाएंगे और हर ग्रह नक्षत्र का निवारण खुद ब खुद हो जाएगा। तो आइए इसी विषय पर बात करें। सबसे पहले रविवार। रविवार को जब भी आप उठें तो माता को, पिता को पैर छू के प्रणाम करें और उनका आशीर्वाद लें। तांबे के जल से सूरज को अर्घ दें और ओम घृणीय सूर्याय नमः का जाप करें या ओम ह्रां घ्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः का जाप करें। हमारी माताएं बहनें रविवार को जब खाना बनाती हैं तो आटा में थोड़ा सा गुड़ और गेहूं का चोकर मिलाकर अगर आटा बनाते हैं, रोटी बनाती हैं, आटा गूंथ के रोटी बनाती हैं, तो सूरज काफ़ी मजबूत होगा आपका। और जब सूरज मजबूत होगा तो आपके पराक्रम बढ़ेंगे, घर के आन बान शान बढ़ेंगे और काफ़ी लाभ होने की स्थिति में आप आ जाएंगे। सोमवार के दिन हमारे घर की गृहिणियां, हमारी माताएं बहनें जब किचन में खाना बनाने जाएं तो आटा में थोड़ा सा दूध मिला दें, उसके बाद उसकी रोटी बनावें, जिससे चंद्रमा काफ़ी आपका मजबूत होगा। साथ ही साथ घर में व्यर्थ का पानी बहाना नल से पानी टपकना ये आपके चंद्रमा को काफी कमजोर कर देगा। तो आटा गूंथते वक्त थोड़ा सा दूध मिला दें उसमें और उस आटा का रोटी बना के घर परिवार को खिलावें, सारे लोग का चंद्रमा काफी मजबूत होंगे। मंगलवार का दिन, मंगलवार के दिन किचन में जाकर आटा में थोड़े से गुड़ मिला दें या गुड़ के पानी से आटा को थोड़े से गूंथें। पानी में गुड़ डालें, थोड़ी देर छोड़ देने के बाद गुड़ के पानी से आटा को गूंथकर उसकी रोटी बनावें, जिससे मंगल काफी मजबूत होगा। साथ ही साथ मंगलवार के दिन मसूर का दाल का इस्तेमाल जरूर करें। आटा में थोड़े से मसूर का दाल का चूर्ण मिला दें या मसूर का दाल उस दिन बनाएं मंगलवार के दिन, इससे मंगल आपके काफ़ी मजबूत होंगे। हनुमान चालीसा का भी पाठ करें, मंगल काफ़ी मजबूत होंगे। अब आते हैं बुधवार के दिन। बुधवार के दिन आटा गूंथते वक्त आटा में थोड़े धनिया का पत्ता मिला दे और तब आटा गूंथें, उस आटा की रोटी बनाएं। और सबसे पहले अपने घर की छोटी बच्ची को, अगर आपके घर में जो सबसे छोटी बच्ची है जिनकी शादी नहीं हुई है, सबसे पहले उसे ही भोजन करावें। गाय को भी एक रोटी भोजन करावें सर्वप्रथम, और पूरे परिवार बैठ के खाएं। बुध आपका काफ़ी मजबूत हो जाएगा और जब बुध मजबूत हो जाएगा तो बुद्धि की स्थिति बहुत अच्छी होगी पूरे परिवार के लिए, व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी होगी पूरे परिवार के लिए, बच्चों की पढ़ाई लिखाई की स्थिति बहुत अच्छी होगी पूरे परिवार के लिए। उस रोटी के साथ गाय को थोड़ा सा हरा चारा भी खिलावे, हरा घास भी खिलावे, आपके बहुत सारे प्रॉब्लम दूर हो जाएंगे। घर में शिक्षा का माहौल रहेगा। साथ ही साथ जिन व्यक्तियों को नस में प्रॉब्लम है उनके प्रॉब्लम भी दूर होंगे। जिन व्यक्तियों को भूलने की आदत होती जा रही है उनकी भी आदत भूलने की सुधर जाएगी। अब गुरुवार, आटा गूंथते वक्त तीन चुटकी हल्दी आटा में मिला दे। तीन चुटकी हल्दी और थोड़ा सा बेसन आटा में मिला दे और उस आटा का रोटी बनाकर सबसे पहले जो घर के आपके बुजुर्ग हैं, जो सबसे बड़े हैं, घर के मुखिया हैं, उन्हें खिलाया जाए। साथ ही साथ तोता को चने का दाल आप दें। अगर आपके घर में तोता है या नहीं भी है तो चने का दाल अपने छत पर रखें, जिससे चिड़िया लोग चने का दाल खाएं। इससे आपकी बृहस्पति बहुत मजबूत होगी, मान सम्मान की वृद्धि होगी, घर में धन धान का माहौल होगा। विष्णु जी के मंत्रों का जाप करें, काफी लाभ होगा आपको। शुक्रवार, शुक्रवार के दिन आटा में थोड़ा सा देसी घी मिलावें और थोड़ा सा एक चुटकी शहद मिला दें या एक चुटकी शक्कर मिला दें और आटा को गूंथने के बाद सबसे पहले आपके घर में जो बुजुर्ग महिलाएं हैं, सबसे पहले उस रोटी को घर की महिलाओं को खाने के लिए दें। साथ ही साथ गाय को वो रोटी दें और थोड़े से गेहूं गाय को खिलावें। लक्ष्मी जी अत्यंत ही प्रसन्न होंगे। आपके घर में धन लक्ष्मी का आगमन बहुत तेजी से होगा। अब शनिवार, शनिवार के दिन आटा गूंथते वक्त एक चम्मच सरसों का तेल उसमें जरूर मिला दे। एक चम्मच सरसों का तेल मिलावें और आटा गूंथकर वो रोटी सबसे पहले अपने घर में बुजुर्ग व्यक्तियों को खिलावें। शनि आपका काफी मजबूत होगा। साथ ही साथ आप उस दिन यानी शनिवार के दिन गरीबों को वो रोटी, कम से कम तीन रोटी किसी भी गरीब को दान करें, किसी भी गरीब के झोली में डालें, किसी भी गरीब को खाने के लिए दें। उस रोटी पर थोड़े से सरसों का तेल लगाकर कुत्ते को भी खिलावें।
शनि आपके काफी मजबूत स्थिति में आ जाएंगे और जब शनि बहुत मजबूत स्थिति में आ जाएंगे तो आप देखेंगे कि घर के बहुत सारे बेरोजगार को रोजगार मिलेगा, बहुत सारे लोग आपके एक्टिव हो जाएंगे और जिनके शनि खराब हैं उनके भी शनि अच्छे रिजल्ट्स देना शुरू कर देंगे। इस तरह से हमारे घर की माताएं बहनें अगर किचन में खाना में थोड़े से बनाते वक्त ध्यान दें तो बहुत सारे ग्रह नक्षत्र का निवारण खुद ब खुद हो जाएगा और आपको शांति मिलेगी, आपके व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी में प्रमोशन होगा, रोगियों का रोग नाश होगा। ये छोटी सी वीडियो मैंने आपके सामने रखा। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।